नमस्कार दर्शकों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। खतरे की आहट। समुद्र में मिला चालीस हजार साल पुराना ज्वालामुखी का अवशेष यूरोप में विनाशकारी घटनाओं का है सबूत। समुद्र में मिले चालीस हजार साल पुराने ज्वालामुखीय बेड के अवशेष। ये मेगाबेड्स कई हजार सालों से ज्वालामुखी विस्फोट जैसी विनाशकारी प्रकृति की घटनाओं की वजह से समुद्री घाटियों या तलों पर जमे पदार्थ है। ये मेगाबेड शोधकर्ताओं को टाइरेनियन सागर के तल में ज्वालामुखी के करीब सेडिमेंट्स की जांच करते समय मिले। टाइरेनियन सागर इटली के पश्चिमी तट पर भूमध्य सागर का ही भाग है। वैज्ञानिकों ने भूमध्य सागर के तल पर हजारों साल पुरानी ज्वालामुखी विस्फोटों से बने मेगाबेड की खोज की है। ये मेगाबेड इन क्षेत्रों में कुछ हजार सालों के अंतराल पर पिछले कई हजार सालों से आ रहे विनाशकारी घटनाओं के प्रमाण दिखाते हैं। ये मेगाबेड्स कई हजार सालों से ज्वालामुखी विस्फोट जैसी विनाशकारी प्रकृति की घटनाओं की वजह से समुद्री घाटियों या तलों पर जमे पदार्थ है। ये मेगाबेड शोधकर्ताओं को टाइरेनियन सागर के तल में ज्वालामुखी के करीब सेडिमेंट्स की जांच करते समय मिले। टाइरेनियन सागर इटली के पश्चिमी तट पर भूमध्य सागर का ही भाग है। इससे पहले वैज्ञानिकों के टाइरेनियन सागर के तलछट ज्वालामुखीय जमाव का शोध से पता चला था। समुद्र के नीचे कुछ रहस्यमयी चीज छिपा हुआ है, लेकिन हाल के एक जर्नल जियोलॉजी में नया शोध प्रकाशित हुआ था जिसमें इसके हाई रिजोल्यूशन वाली तस्वीरें दिखाई दी। ओहायो स्टेट यूनिवर्सिटी, अमेरिका में पृथ्वी विज्ञान के एसोसिएट प्रोफेसर डेरेक सॉयर और उनके सहयोगियों ने टाइरेनियन सागर तलहटी की परतों की हाई रिजोल्यूशन वाली तस्वीरें खींची थी। उन्होंने चार मेगाबेड की एक श्रृंखला की खोज की। इसमें प्रत्येक की मोटाई 33 और 82 फीट 10 से 25 मीटर के बीच था। इनकी एक और विशेषता थी कि प्रत्येक तलछट की परतें अलग-अलग थी। सभी की परतें से अलग-अलग मटेरियल से बने थे। जियोलॉजी जर्नल में प्रकाशित शोध के अनुसार सबसे पुरानी परत लगभग चालीस हजार साल पुरानी थी। उसके बाद वाली परत बत्तीस हजार साल पुरानी और तीसरी अठारह हजार साल पुरानी थी। सबसे युवा तलछट कोर का निर्माण लगभग आठ हजार वर्ष पहले हुआ था। जियोलॉजी जर्नल में प्रकाशित शोध के अनुसार शोधकर्ताओं की टीम ने मेगाबेडों के स्रोत का पता लगाने के लिए पहले से ज्ञात ज्वालामुखीय क्षेत्र का अध्ययन किया। जिस क्षेत्र में बिस्तरों का निर्माण हुआ है वह ज्वालामुखी रूप से काफी सक्रिय है और इसमें कैंपी फ्लेग्रेई सुपरवॉल्केनो भी शामिल है, जो हाल में ही विस्फोट हुआ था। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।